नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम टोटल 25 क्वेश्चंस डिस्कस करने वाले हैं जीएस के। तो यहाँ पे आप सभी को बता दें कि आने वाले सभी एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे। और फाइनली आपको कमेंट सेक्शन में जाके अपना स्कोर बताना है कि कितना आपने स्कोर किया। वीडियो के बीच में हर एक क्वेश्चन के बाद आपको एक से दो सेकंड का मैं टाइम दूंगा ताकि वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो, और आप सभी को वीडियो को पॉज करके कमेंट सेक्शन में आंसर देना है कि इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, जिससे कि आप सभी की प्रैक्टिस भी हो जाएगी। और फाइनली आपका जो भी स्कोर हो वो आपको कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करना है और देखते हैं कि आप कितना स्कोर कर पाते हैं। मुझे जो लगता है कि 20 प्लस वही स्टूडेंट स्कोर कर पाएंगे जिनकी काफ़ी अच्छी तैयारी चल रही होगी। तो चलिए पहले क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे सबसे पहला क्वेश्चन जो जो दिया गया है वो है कि किस शहर में राष्ट्रीय जल सम्मेलन का आयोजन हुआ। तो ऑप्शन दिए गए हैं, ऑप्शन ए ग्वालियर, कानपुर, हरिद्वार और भोपाल। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी भोपाल। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देखेंगे, हाल ही में वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफी का पुरस्कार जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी है। तो ये करंट अफेयर्स के क्वेश्चन मैं यहाँ पे काफ़ी उठा रहा हूँ, जो कि करंट अफेयर्स आप सभी को पता है कि काफ़ी पोर्शन बढ़ गया और बार बार एग्जाम में रिपीट होते रहते हैं। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा Aishwarya Sridhar. Option number B is the correct answer. आप सभी ने देख लिया होगा सोशल मीडिया या किसी न किसी माध्यम से आप सभी को पता चल गया होगा कि ऐश्वर्या जो श्रीधर हैं उन उन्हों उनको अभी जो है world sorry wild life photography के लिए पुरस्कार मिला है। अगला दिया गया है क्वेश्चन नंबर तीन देखेंगे, भारत में जीव भौगोलिक क्षेत्र की संख्या कितनी है। तो यहाँ पे जीव भौगोलिक क्षेत्र की संख्या यहाँ पे पूछी गई है, इसकी जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो आप सभी को बताना है। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए दस। अगला दिया गया है नंबर फोर, बिश्नोई आंदोलन किसके विरुद्ध किया गया था। ऑप्शन ए पेड़ों की कटाई, स्त्री असमानता, पशु हत्या या प्रदूषण वृद्धि। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर फोर का वो हो जाएगा पेड़ों की कटाई। Option number A is the correct answer. अगला दिया गया नंबर फाइव, दिल्ली के लिए लड़ाई किस वर्ष लड़ी गई थी। तो दिल्ली के लिए किस वर्ष लड़ाई लड़ी गई थी, ऑप्शन दिए गए सत्रह सौ चौंसठ, पंद्रह सौ छब्बीस, पंद्रह सौ छप्पन या अठारह सौ सत्तावन। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी पंद्रह सौ छप्पन। अगला देखेंगे क्वेश्चन नंबर सिक्स, तो यहाँ पे दिया गया विश्व व्यापार संगठन डब्ल्यू टी ओ की पूर्ववर्ती नाम क्या है। तो डब्ल्यू टी ओ जो है उसका पहले क्या नाम था, अभी जो नाम है वो वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन है, 1995 में इसका नाम रखा गया था। इससे पहले इसका क्या नाम था ये यहाँ से आप सभी को पूछा गया। तो इसका जो पहले नाम था वो था GATT. Option number B is the correct answer. अगला देखेंगे नंबर सेवन, चंद्रगिरी किला ग्यारहवीं शताब्दी में निर्मित एक ऐतिहासिक किला है, यह कहाँ स्थित है। तो यहाँ पे ये तो बता दिया गया कि चंद्रगिरी किला है जो कि ग्यारहवीं शताब्दी में बनवाया गया था, ये कहाँ पे स्थित है ये पूछा गया है, कर्नाटक में, महाराष्ट्र में, मध्य प्रदेश में या आंध्र प्रदेश में। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा Andhra Pradesh. Option number D is the correct answer. अगला दिया गया नंबर एट, अजय बरियर सैन्य युद्ध अभ्यास 2020 किन देशों के बीच हुआ था? ऑप्शन ए भारत और इंग्लैंड, भारत और अमेरिका, भारत और मालदीव और भारत और श्रीलंका। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा भारत और England. Option number A is the correct answer. अगला क्वेश्चन देखेंगे नंबर नाइन, 1916 में महात्मा गांधी जी ने दमनकारी बागान व्यवस्था के खिलाफ किसानों के संघर्ष के लिए प्रेरित करने के लिए कहाँ दौरा किया था? ऑप्शंस दिए गए हैं चंपारण, गुजरात, अहमदाबाद और श्रीनगर। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number A Champaran is the correct answer. अगला देखेंगे क्वेश्चन नंबर टेन दिया गया है, निम्नलिखित यूरोपीय शक्तियों में से किस किसने शिवाजी की तोपों तोपों को प्रदान की? तो किसने शिवाजी की तोप शिवाजी को तोपें प्रदान की थी? यहाँ पे ये पूछा गया है कि यूरोपीय शक्तियों में से किसने शिवाजी को तोपें प्रदान की थी? तो ऑप्शन दिए गए हैं पुर्तगाली, डच, अंग्रेज या फ्रांसीसी। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा अंग्रेज। Option number C is the correct answer. अगला दिया गया है ग्यारहवां, गरीबी उन्मूलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया जाता है? तो ऑप्शन दिए गए हैं छः अक्टूबर, सत्रह अक्टूबर, अट्ठारह अक्टूबर और पाँच जून, सॉरी पंद्रह जून। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर ग्यारह का वो हो जाएगा सत्रह October. Option number B is the correct answer. सभी करंट अफेयर्स के क्वेश्चन है मैक्सिमम, क्योंकि आने वाले टाइम में आप सभी को पता है जो भी एग्जाम होने वाले हैं उनमें करंट अफेयर्स के काफ़ी पोर्शन आएगा और मैं लेटेस्ट करंट अफेयर्स से आप सभी के लिए क्वेश्चन ऐड कर रहा हूँ। क्वेश्चन नंबर बारहवा देखेंगे, हाल ही में C is for cat D is for the depression नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो ऑप्शंस दिए गए हैं option A, option B, option C और ऑप्शन डी। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा Kairavi Bharat Ram. Option number D is the correct answer. तेरहवा क्वेश्चन देखेंगे, तेरहवा दिया गया हाल ही में पृथ्वी टू मिसाइल का रात्रि परीक्षण कहाँ पे हुआ है? ऑप्शन ए उड़ीसा, कोरू, पोखरण और श्री हरिकोटा। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा Orissa. Option number A is the correct answer. Number चौदहवा दिया गया है किस राज्य की सरकार ने मिशन शक्ति कार्यक्रम शुरू करने की घोषणा की है? तो ऑप्शन दिया गया हरियाणा, राजस्थान, उत्तर प्रदेश और यहाँ पे ऑप्शन दिया गया है मध्य प्रदेश। तो फटाफट से सभी लोग सही आंसर देंगे, देखते हैं कौन सबसे सही आंसर देगा। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश। आप सभी को बता दें मिशन शक्ति के तहत यहाँ पे जो फोर्स है या सैनिक बल है जो भी है, पुलिस में 20% महिलाओं को यहाँ पे रिजर्वेशन दिया जाएगा और 20% महिलाओं को सम्मिलित किया जाएगा। और ये उत्तर प्रदेश सरकार की ओर से चलाया गया शक्ति मिशन है जिसमें महिला शक्तिकरण को लेकर काम किया जाएगा। चलिए अगला देखेंगे नंबर पंद्रहवा देखेंगे, भारत निर्वाचन आयोग द्वारा किसे विशेष पुलिस पर्यवेक्षक नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस दिए गए हैं राजीव जैन, मृणालकांत दा, दास, रंजन प्रसाद शर्मा और अभिरंजन दास। तो करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर आप सभी का हो जाएगा Mrinal Kant Das. Option number B is the correct answer. चलिए अगला देखेंगे number sixteen, my town my pride कार्यक्रम किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेशों में शुरू किया गया है? ऑप्शंस दिए गए पंजाब, मणिपुर, मेघालय, जम्मू कश्मीर। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा Jammu Kashmir. Option number D is the correct answer. सत्रहवा देखेंगे सब समतल मंडल में समताप मंडल हो जाएगा, सॉरी समताप मंडल में ओजोन गैस की परत की मोटाई किस इकाई में नापी जाती है? तो ऑप्शन दिए गए हैं ऑप्शन ए, बी, सी और डी। समताप मंडल है, याद रखिएगा समताप मंडल जो है गलती से लिख गया है। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डॉप्सन इकाई। Option number B is the correct answer. Number अट्ठारह देखेंगे, निम्नलिखित में से किसे भारत पोस्ट पेमेंट बैंक के एमडी और सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस दिए गए हैं विष्णु दासाद, केजी कर्माकर, गौरी शंकर और जे के वेंकटराम। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाएगा अट्ठारह का वो हो जाएगा J Venkatram. Option number D is the correct answer. Question number उन्नीस देखेंगे, मशहूर मिर्च डले खुरसीन जिसे हाल ही में जीआई टैग मिला है, भारत के किस राज्य से संबंधित है? को ऑप्शंस दिए गए हैं केरल, तमिलनाडु, सिक्किम और उत्तराखंड। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा Sikkim. Option number C is the correct answer. अगला देखेंगे नंबर बीस, कौन सा राज्य तेंदू पत्ते का मुख्य उत्पादक राज्य है? ऑप्शंस दिया गया उड़ीसा, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश और राजस्थान। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा Madhya Pradesh. Option number C is the correct answer. इक्कीसवां देखेंगे, साहित्य और कला के महान संरक्षक राजा भोज निम्नलिखित में से किस राज्यवंश से संबंधित है? ऑप्शन दिया गया परमार, करकोट, उत्पल और गुर्जर प्रतिहार। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा Parmar. Option number C, sorry option number A is the correct answer. अगला दिया गया है बाईसवां, निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रीय उद्यान गुजरात में है? Option A, option B, option C या ऑप्शन डी। तो करेक्ट आंसर यहाँ पे जो आपका हो जाएगा बाईस का वो हो जाएगा ब्लक बग। तो यहाँ पे ब्लक बग जो आपका राष्ट्रीय उद्यान है वो गुजरात में स्थित है। अगला देखिए, भारत के उप सेना प्रमुख का क्या नाम है जो 17 से 20 अक्टूबर तक के लिए अमेरिका के दौरे पर हैं? ऑप्शंस दिए गए हैं करमबीर सिंह, अशोक सना, सुनील लांबा और एस के सैनी। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा option number D, S K Saini. चलिए नंबर 24 देखेंगे, 16 अक्टूबर को किस देश ने शंघाई सहयोग एससीओ के न्याय मंत्रियों वर्चुअल सम्मेलन का आयोजन किया? ऑप्शंस दिए गए हैं भारत, पाकिस्तान, किर्गिस्तान और उज्बेकिस्तान। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो सभी बताएंगे। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा Bharat. Option number is the correct answer. अगला दिया गया है पच्चीसवां, अट्ठारह अक्टूबर को भारतीय नौसेना ने किस जहाज से सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल ब्रह्मोस का सफल, सफल परीक्षण किया? ऑप्शन दिए गए हैं ऑप्शन ए, बी, सी और डी। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number C, I N S Chennai. तो टोटल 25 क्वेश्चंस डिस्कस किए, आप सभी को कमेंट करके बताना है कि टोटल स्कोर आपने कितना किया और उम्मीद करता हूँ कि आने वाले एग्जाम में आप सभी को ये क्वेश्चंस जरूर देखने को मिलेंगे। वीडियो को ख़त्म करने से पहले एक ज़रूरी जानकारी आप सभी को ज़रूर देना चाहूँगा जो कि आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, और वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो आप सभी के लिए बहुत ही ज़रूरी जानकारी, से किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप इंडिया के लार्जेस्ट लर्निंग प्लेटफॉर्म यानी अनअकैडमी से तैयारी कर सकते हैं। आप सभी को बता दें कि यहाँ पे एक आप सभी के लिए बहुत ही बढ़िया चीज़ यहाँ पे स्टार्ट की गई है अनअकैडमी के द्वारा। तो अनअकैडमी SSC चैंपियन लीग यहाँ पे स्टार्ट की गई है और इसके लिए enrol for the weekly test for SSC and the stand a chance to win prize and scholarship. तो यहाँ पे आप सभी के पास एक मौका स्कॉलरशिप और यहाँ पे प्राइज़ जीतने का अनअकैडमी की तरफ से। तो आप इसके लिए एनरोल करवा सकते हैं। एनरोल कैसे करवाएंगे वो सारी प्रोसीजर मैं आप सभी को बताने वाला हूँ। तो देखिए यहाँ पे आप सभी को बता दें कि दो स्टेज होंगे, एक होगा ग्रुप स्टेज यहाँ पे तेईस अक्टूबर को होने वाला है और ग्रुप जो स्टेज सेकंड होगा वो चौबीस अक्टूबर को यहाँ पे होने वाला है। और जो इसका फिनाले होगा वो होगा एक नवंबर को। तो इसके लिए फटाफट से आप इनरोल करवा सकते हैं अनअकैडमी प्लेटफॉर्म पर जाके। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप सभी को लिंक मिल जाएगा, उस लिंक पे क्लिक करके आप इसके लिए इनरोल करवा सकते हैं। <clears throat> आगे बात करते हैं एग्जाम पैटर्न की। तो यहाँ पे आप देखेंगे पेपर की, तो ग्रुप जो स्टेज वन होगा उसमें ऑब्जेक्टिव टाइप यहाँ पे क्वेश्चन होंगे, उनकी संख्या होगी पचास और जो आपका टाइम रहेगा थर्टी मिनट रहेगा और इसमें जो आपके क्वेश्चंस होंगे वो रीजनिंग और जीएस से रिलेटेड रहेंगे। नेगेटिव मार्किंग सभी में यहाँ पे रहने वाली है। ग्रुप स्टेज सेकंड की अगर हम बात करें तो ऑब्जेक्टिव टाइप फिफ्टी क्वेश्चंस यहाँ पे रहने वाले हैं जो कि तीस मिनट में आपका रहेगा और यहाँ पे जो आपका रहेगा क्वांट और यानी मैथ्स और इंग्लिश का यहाँ पे रहने वाला है। अगर फिनाले की बात करें जो कि आपका एक नवंबर को करवाया जाएगा, इसमें ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस रहेंगे और क्वेश्चंस की संख्या रहेगी हंड्रेड, सिक्सटी मिनट का रहेगा। वहीं पे अगर हम सब्जेक्ट की बात करें तो जो आपका CGL का जो पैटर्न है रीजनिंग, जीए और क्वांट और इंग्लिश यहाँ पे आप सभी का रहने वाला है। तो इसके लिए फटाफट से आप इनरोल कर सकते हैं। सभी के लिए नेगेटिव मार्किंग यहाँ पे कंपलसरी रखी गई है। वहीं पे अगर हम बात करें रिवार्ड्स की तो यहाँ पे देखिए रिवार्ड के लिए अगर मैं बात करूँ SSC के रिवार्ड की कि ग्रुप स्टेज वन में अगर कोई रैंक वन लाता है तो उसे पाँच हज़ार रुपये प्राइस दी जाएगी। वहीं पे ग्रुप स्टेज रैंक टू और थर्ड आती है तो यहाँ पे ढाई हज़ार रुपये इनाम दी जाएगी। और ग्रुप स्टेज जो रैंक होगी चार और पाँच नंबर पे जो होंगे उन्हें हज़ार रुपये का प्राइस दिया जाएगा। वहीं पे फिनाले की अगर बात करें तो फिनाले में जिसकी फर्स्ट रैंक होगी उसे दस हज़ार रुपये दिए जाएंगे और फिनाले में जो सेकंड एंड थर्ड रैंक पे होगा उसे पाँच हज़ार रुपये और फिनाले में जो फोर्थ एंड फिफ्थ नंबर पे होगा उसे दो हज़ार रुपये का प्राइस दिया जाएगा। तो ये सभी प्राइस अनअकैडमी के द्वारा ऑनलाइन आप सभी को दिए जाएंगे, आपके अकाउंट में ट्रांसफर कर दिए जाएंगे या जो भी उनका मोड होगा उस तरीके से आप सभी को वो अमाउंट पे कर दिया जाएगा। तो फटाफट से जाइए, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दिया गया है, सिंपल आपको जाके वहाँ पर एनरोल करना है। वो सारा प्रोसीजर आप सभी को उस वेबसाइट पर विजिट करने के बाद आप सभी को क्लियर हो जाएगा। आप सभी को एक चीज़ मैं बता दूं कि अनअकैडमी पे आपको इंडिया के टॉप एजुकेटर लाइव पढ़ाते हैं, जिसमें आपकी live classes, doubt class, in classes वगैरह सभी करवाई जाती हैं और बहुत ही अच्छी तरीके से वहाँ पे आपको टीच किया जाता है। तो किसी भी एग्जाम की तैयारी आप घर बैठे बहुत ही कम अमाउंट में कर सकते हैं अनअकैडमी के साथ। तो फटाफट से जाइए अनअकैडमी प्लस एप्लीकेशन को डाउनलोड करिए और वहाँ पे जितनी बार लाइव क्लासेस, फ्री क्लासेस या कोई क्रैश कोर्स वगैरह जो भी आप यूज़ करना चाहते हैं वो आप परचेज़ कर सकते हैं। आप सभी को बता दें कि स्क्रीन के ऊपर आपको हमारे एक कूपन कोड दिख रहा होगा Study for dreams. अगर आप इसे यूज़ करते हैं तो यहाँ पे आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। तो टेन परसेंट डिस्काउंट का फ़ायदा उठाने के लिए, बेनिफिट उठाने के लिए हमारे coupon code study for dreams को यूज़ करना बिल्कुल ना भूलें ताकि आपको 10% डिस्काउंट मिल सके। तो उम्मीद करता हूँ आज ही आप जाके अनअकैडमी प्लस एप्लीकेशन को डाउनलोड करेंगे और अनअकैडमी से ज़्यादा से ज़्यादा कोर्सेज का बेनिफिट लेंगे। तो दोस्तों फटाफट से जाइए, बिना टाइम वेस्ट किए ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर भी कर दें ताकि और भी लोग इस चीज़ का बेनिफिट ले पाएँ और जो ये लीग होने वाली है इस लीग में भी ज़्यादा से ज़्यादा लोग पार्टिसिपेट कर पाएँ और प्राइज़ जीत पाएँ। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आप सभी को अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस कर लें ताकि आने वाली हर एक अपडेट आप सभी को सबसे पहले मिलती रहे। तो दोस्तों फिलहाल के लिए बस इतना ही। Thank you for watching. जय हिंद, जय भारत।